बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जमात हफ्तम की Islamiat से सबक नंबर पाँच के लेक्चर नंबर तीन के साथ मैं आपकी Islamiat की टीचर हाजिर हूँ। बच्चों, आज हम अपने सबक दुआ की अहमियत का सवाल नंबर चार और पाँच रजिस्टर में तहरीर करेंगे। आपने जवाब नीली स्याही वाले कलम से ही रजिस्टर में लिखने हैं। सबसे पहले दिए गए नमूने के मुताबिक सबक का स्केच बनाएं। दिन और तारीख़ का कॉलम भी ज़रूर लिखिएगा। सवाल, हज़रत अवैस बिन आमिर करनी के बारे में आप क्या जानते हैं? हज़रत अवैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यमन के शहर करन के रहने वाले थे। आपका नाम अवैस बिन आमिर था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूल अल्लाह के ज़माने में थे, मगर अपनी वालदा की ख़िदमत की वजह से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत ना कर सके, क्योंकि आपकी वालिदा बहुत ज़ईफ़, नाबीना और नातवां थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शुमार ताबईन में होता है, मगर आप सच्चे आशिक रसूल थे। इसी अकीदत और अतात व फर्माबरदारी की वजह से आपको सहाबी रसूल कहा जाता है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, आपने ये जो हज़ूर का फ़रमान है इसको आपने इन्वर्टेड कॉमाज में लिखना है। अवैस एहसान और मेहरबानी के एतबार से बेहतरीन ताबईन में से हैं। उसके बाद अगली लाइन से शुरू करेंगे हम। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़रिया माश शुतरबानी यानी लोगों के ऊँट चराना था। इसके अलावा आप ज़मीन पर गिरी हुई खजूर की गुठलियाँ चुन कर इकट्ठी करते और उनको बाज़ार में बेचकर अपना और अपनी वालिदा माजिदा के खाने का इंतज़ाम करते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ये आलम था कि ग़ज़वा उहद में आप यमन में थे, मगर जब आपको पता चला कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद हो गए हैं तो इश्क रसूल में आपने अपने सारे दांत तोड़ दिए। बच्चों, इस सवाल के जवाब में लफ्ज़ ताबईन इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब है कि जिन्होंने हुज़ूर को देखा नहीं, सिर्फ सुना और उनकी अतात कबूल की। अगला सवाल है, दुआ की अहमियत व फ़ज़ीलत बयान करें। सबसे पहले हम दुआ मांगने की अहमियत और फ़ज़ीलत की हेडिंग डालेंगे। दुआ मांगना इबादत है, ये अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है। दुआ इंसान का अपने रब से एक मज़बूत रिश्ता कायम कर देती है, जो कि इंसान के लिए हमेशा खैर बरकत का बायस बनती है। कुरान में जगह जगह वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मेरी इबादत करो और मुझसे ही तलब करो, बेशक मैं नवाजने वाला हूँ। बच्चों, फिर आपने अगली हेडिंग डालनी है, दुआ की फ़ज़ीलत कुरान की रोशनी में। सूरह अल-मोमिन में इरशाद बारी ताला है कि जो भी कौल या हदीस हो बच्चों, आपने उसको इन्वर्टेड कॉमाज यानी वावैन में लिखना है, ठीक है। मुझसे दुआ मांगो, मैं कबूल करूँगा। उसके बाद अगली लाइन से लिखेंगे हम, सूरह नमल में इरशाद बारी ताला है कि वो कौन है जो बेकरार शख्स की दुआ कबूल करता है जब वो उसे पुकारे और तकलीफ़ दूर करता है। फिर हम अगली हेडिंग डालेंगे, दुआ की फजीलत व अहमियत अहादीस की रोशनी में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह से दुआ नहीं करता, अल्लाह उससे नाराज़ होता है। एक और जगह आपने फरमाया, दुआ इबादत का मग़ज़ है। अल्लाह के प्यारे रसूल का फरमान है कि अल्लाह के नज़दीक दुआ से ज़्यादा किसी चीज़ में फ़जीलत नहीं है। फिर हम आखिरी हेडिंग डालेंगे, हर्फ़ आखिर। तुम अल्लाह से दिन रात दुआएं किया करो, क्योंकि दुआ मोमिन का हथियार है। हमें हर हाल में दुआ ज़रूर मांगनी चाहिए, चाहे गम हो या खुशी, अमन हो या जंग, दिन हो या रात, हालत सफ़र में हो या घर पर हो, रोज़े की हालत में हो या बग़ैर रोज़े के, हमें सोते जागते, उठते बैठते, चलते फिरते, हर हाल में अपने खुदा से दीन व दुनिया और आख़िरत की भलाई की दुआ मांगते रहना चाहिए और हमेशा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला बनाकर दुआ करें, क्योंकि दुआ एक इबादत है। अगर कभी हमारी दुआ ना कबूल हो तो हमें कभी भी शिकवा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन दुआओं का सवाब और अजर हमें आख़िरत में मिलेगा और ऐसा नवाजिशों जैसा अज्र देख कर हम में से हर मोमिन ये तमन्ना और ख्वाहिश करेगा कि काश हमारी कोई भी दुआ दुनिया में कबूल ना होती। इसके अलावा हमें हमेशा दूसरों से भी दुआ करवानी चाहिए और हमेशा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ मांगनी चाहिए। इस तरह दुआ बहुत जल्द कबूल होती है। फरमाने बारी ताला है कि ए मोमिन, तुम मुझसे वो मांगते हो जो तुम्हें पसंद है और मैं तुम्हें उससे नवाजता हूँ जो मुझे पसंद है, तो तुम मेरी इनायतों और नवाजिशों पर शुक्र अदा किया करो।
Now students, note down your homework. Learn and practice of question number 4 and 5 of lesson number 5. दुआ की अहमियत इन ए आर। अल्लाह हाफिज़।